A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी लाइब्रेरी साइंस से B L I S, C L I S, M L I S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी लेक्चर का जो नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो स्टूडेंट इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं, देखिए यहाँ पे बैचलर डिग्री जो है आप लोगों का बी एल I S जो आप लोग कर रहे हैं, तो आप लोगों का जो एग्ज़ाम है वो 30 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है। तो सबसे पहला आप लोगों का टू टू एट का एग्ज़ाम है, जिसका ऑलरेडी हम मैंने टॉप मोस्ट जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसका short and long videos already डाल दिया है। अगर आपने वो वाला लेक्चर नहीं देखे हैं तो प्लीज़ करके वो वाला देख लें। और इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं आप सभी को कवर कराने वाला हूँ BLIE-229 का, जो कि है ICT In Libraries Part - 1 long question है, Term End Examination 2022 के लिए। तो सारे क्वेश्चन ही बहुत महत्वपूर्ण हैं, तो ध्यान से सारे क्वेश्चन को आप कवर करें। तो क्वेश्चन नंबर 1 है explain step of library automation. जो लाइब्रेरी ऑटोमेशन जो होता है उसमें कौन-कौन से स्टेप इन्वॉल्व होते हैं। देखिए लाइब्रेरी ऑटोमेशन क्या होता है कि ऑटोमेटिक तौर पे जो चीज़ें हैं, मतलब बहुत सारे ऐसे वर्क होते हैं जो पहले मैनुअली होते थे बट वो ऑटोमेटेड हो गए हैं। लाइक सर्कुलेशन हो गया, आपका जो बुक इशू एंड रिटर्न हो गया, वेंडर को बुक ऑर्डर करना है, सिलेक्शन करना है, सारी चीज़ें जो है वो ऑटोमेटेड तौर पे हो गई हैं। तो यहाँ पे स्टेप बताने हैं कि क्या-क्या स्टेप है लाइब्रेरी ऑटोमेशन के। सेकंड क्वेश्चन है describe the features of new gen lab. तो न्यू जेन लैब जो है इसके फीचर्स क्या होते हैं ये आपको डिस्क्राइब करना है। देखिए, आ, उसमें से जितने भी मतलब दी एक्सपेक्टेड है ना वो सारे लेके आया हूँ, तो इन सबको स्किप ना करें। इसके अलावा भी आप अपने लेवल पे और भी मतलब टॉपिक को कवर करें और भी क्वेश्चन कर सकते हैं, बट ये तो आप छोड़े ना। उसके अलावा थर्ड क्वेश्चन है what is a digital library. Digital library क्या होती है और डिस्कस करने हैं एडवांटेजेस। तो डिजिटल लाइब्रेरी आप सबको पता है डिजिटल लाइब्रेरी क्या होती है, जहाँ पे जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है जो डॉक्यूमेंट, अ, अ, यूज़र को प्रोवाइड किया जाता है वो सब डिजिटल फॉर्म में होता है। और इसके क्या महत्वपूर्ण मतलब जो भी यहाँ पे एडवांटेजेस है, क्या आपको बेनिफिट्स क्या हैं इसके, तो वो यहाँ पे बताने हैं। जैसे कि एक बेनिफिट ये है कि डिजिटल लाइब्रेरी के माध्यम से एक व्यक्ति, एक यूज़र कहीं से भी जो इन्फॉर्मेशन है वो एक्सेस कर सकता है, एक रिमोट एरिया से भी, without having much of, uh, accessories और, uh, going the at the real places. तो ये एक वन ऑफ द एग्जाम्पल है, बाकी आप देख लेना। क्वेश्चन नंबर 4 है describe the special feature of Koha I L S. तो कोहा का जो यहाँ पे फीचर्स है मैंने आपको पहले ही बताया था, Koha is very important as, uh, जब हम यहाँ पे 229 की बात करते हैं।
तो कोहा पता है आपको एक फ्री ओपन सॉफ्टवेयर है जो कि लाइब्रेरी में इस्तेमाल होता है। बुक को इशू, रिटर्न एंड बहुत सारे और एक्टिविटीज़ के लिए यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है। आपने 229 का वाइवा अगर आप लोगों का ऑनलाइन हुआ होगा तो आपको पता नहीं होगा, बट अगर आप लोगों का ऑफलाइन हुआ होगा तो इसमें कोहा पे वर्क कराया जाता है आप लोगों के स्टडी सेंटर पे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है explain the process of digitization. Digitization जो होता है इसके जो स्टेप है वो यहाँ पे बताने हैं। लाइक फॉर एग्जांपल कोई शब्द हैं जो कि आपने कहीं पेपर पे लिखे, फिर उसको आपने हार्ड कॉपी से आपने उसको प्रिंट में करा, फिर उसको आपने उसको फॉर्मेट बदल दिया, जैसे जेपीजी हो गया, उसको मतलब पिक्स पिक्स में बदल दिया। तो ये सब क्या होता है, ये डिजिटाइजेशन का प्रोसेस होता है। तो इन्हीं सबको यहाँ पे बताना है। और भी चीज़ें होती हैं, आप जब इसको पढ़ेंगे डिटेल में तो आपका सारा चीज़ जो है वो कवर हो जाएंगी। फिर क्वेश्चन नंबर सिक्स है discuss any five generations of library automation packages. तो कोई भी पांच जो जनरेशन होती है लाइब्रेरी ऑटोमेशन पैकेजेस के वो यहाँ पे बताने हैं। तो मैंने आपको ऊपर ऑलरेडी बता दिया लाइब्रेरी ऑटोमेशन, तो यहाँ पे इसके जनरेशन्स के बारे में बताने हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है explain the process of capturing print based document. Process बताने हैं यहाँ पे जब कैप्चर किया जाता है प्रिंट बेस्ड जो डॉक्यूमेंट होते हैं तो क्या किया जाता है, स्कैन कर सकते हो आप, या तो जो भी है आप टाइप करके उसमें मतलब पूरा डिटेल आप कर सकते हो। टाइप जो होता है वो फिर बहुत लेंदी प्रोसेस होता है। स्कैन करके आजकल तो बहुत सारे ऐसे ऐप्स आ गए हैं जिससे आप स्कैन करके उसको वहाँ पे फिर डिजिटल फॉर्म में आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे यही बताने हैं। क्वेश्चन नंबर एट है distinguish between digital collection and digital library. Digital library आपको मैंने ऊपर बताया है। डिजिटल कलेक्शन क्या होता है, जैसे डिजिटल लाइब्रेरी है तो उसमें जितने भी डॉक्यूमेंट होगा, जितने भी इंफॉर्मेशन होगा, वो सब डिजिटल फॉर्म में होगा। तो जितने भी कलेक्शन उनके पास है उनको हम डिजिटल कलेक्शन बोल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ है यहाँ पे eighth question, discuss the advantages of G S D L. G S D L जो है इसके क्या एडवांटेजेस है ये यहाँ पे आपको बताने हैं। क्वेश्चन नंबर है ten, what is serial control. Serial control से आप क्या समझते हैं और इन्यूमरेट करने हैं एक्टिविटीज जो कि सीरियल कंट्रोल में इन्वॉल्व होती हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है discuss general general parameter for evaluation of integrated library system. तो जो इंटीग्रेटेड लाइब्रेरी सिस्टम होती है इसका जो जनरल पैरामीटर होता है इवेल्युएशन का वो यहाँ पे आपको डिस्कस करने हैं। और लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का जो कि है discuss the work flow of automated circulation. Automated circulation के जो वर्क फ्लो होता है वो यहाँ पे बताने हैं। तो ये बारह क्वेश्चन था जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है आप लोगों के एग्जाम परस्पेक्टिव से। Two two nine is one of the toughest paper because इसमें जो है काफ़ी सारे स्टूडेंट के बैक लगता है। तो इसको आप हल्के में ना लें और प्लीज़ करके इसको अच्छे से यहाँ पे कवर करें। आप एग्ज़ाम में अच्छे से इसको आ, मतलब सारे क्वेश्चन आप कर लोगे तो आपको इनमें से बहुत सारे जो क्वेश्चन है एग्ज़ाम में आपको देखने को मिलेगा। तो बाकी और कोई डाउट हो तो प्लीज़ करके कमेंट बॉक्स में आप कमेंट बॉक्स में करें और नेक्स्ट जो हमारा वीडियो आएगा उसमें पार्ट टू लेके आएंगे जिसमें आपको शॉर्ट क्वेश्चन भी आपका करा देंगे। तो आशा करते हैं आप लोग अच्छे से प्रिपेयर कर रहे होंगे आपके एग्ज़ाम के लिए। तो मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट लेक्चर में किसी अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।